आज आज दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वह एम जीटी टू इलेवन इंट्रोट्ट्ट्ट्शन टू बिजनिस के हवाला से है जो हमारा जीडी बी नंबर आया हुआ है वन आया हुआ है उस हवाले से है दोस्तों जिन दोस्तों है अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वह जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताके मेरी हाराने वाली वीडियो आप लोगों को मिल सके और आप उससे सीख सकें दोस्तों इस जीडी पी को शु कर लिया करें तो आईए हम लोग अपने जीडीबी की तरफ चलते हैं जी इसमें हमें केस दिया गया तब रोकलेंड अनिम इंप्लाइमेंट इस आफ्टर इस वन आफ ता सर्वेस्ट चैलेंज पाकिस्तान है विन फेसिंग फिंफ लॉंग एंड विचिव अन लॉकली स्टील अ हम इसमें ग्याचिण इसलिब बीकिस्तानिश अ गर ची तरफ टो इसंग प्रॉकल्ड प्रफ चैलेंज प्ली उसमेंड इस खांड बार्फ घ्ट्योन इस टिखेंट उन इस टेफ में इसस इंपलेंग इस इस्तिया इसमें एंग अनो इस्टर इस्तिंग इस्टीर शड़ In these circumstances, it is most impossible to meet the necessities of life as there are so many financial requirements a person has to fulfill. However, there are so many existing ways to make money, especially in the digital age. Yes, you can earn online as it doesn't require much investment only you need to give in some year precious time. In this case, it has been told about unemployment and it has been told that there is a lot of value in our country and there are so many students who are graduates and are master degree holders but they don't have a job but they have an opportunity for earning online in this digital age but they have an opportunity for earning online in this digital age but they have an opportunity for earning online in this digital age. required being a business student which online business you should choose that to be beneficial in terms of generating money and developing you as well. Which business is which we will select for our online earning, write any one of business ideas and justify why you want to choose that business. So, how many should we choose? Which we will also know that this is our GDP requirements. Let's move on to this solution. I have seen here 5 different resources that have been listed on the online business. You can choose any one of them. आप इसमें से कोई एक चूज कर सकते हो और फिर आपने आगे इसके डिटेल भी देनी है मैं आपको थोड़ा से समझा देता हूं कि हो तो फ्लेक्ट थी बिजनिस एंड हो तो राइट थी जफ्टिफिकेशन ऑफ तैट बिजनिस फफ फॉल वी हाव दी फिलेक्ट आउलाइं बुक शॉप मैंने आउनलाइं बुक शॉप के हवाले फे लिखा है इसके जर्टिफिकेशन में आप लिख सकते हैं कि हम आउनलाइन बुक परवाइड करेंगे ऑर आउनलाइन जो है मतलब बाकि डिफरेंट जो रिलेटिड आइटम्स हैं वो फारे प्रवाइड करेंगे और इसकी वज़ा क्या है जी उसकी वज़ा ये है कि आवर एजुकेशन रिलेटिव बारी लो और उसकी वज़ा ये भी है कि हमारी इंवेस्मेंट इतने नहीं होती और आज कल डिजिटल एज है लोग जो है वो डिजिटल शॉपिंग कर रहे हैं तो for that we have open an online bookshop to purchase books and different different stationary item तो हम इस लिए जो है इस online bookshop को open करेंगे second जो है online dairy store लिखा हो है जी अब as you know very well about the digital age हम डिजिटल एज के अंदर रह रहे हैं और लोग जो है mobile बहुत व्यादा यूज करते हैं और लोग जो है बाहर जाने की पजाए यही कोशिश करते हैं कि product जो है वो उन्हें घर बैठाए मिल जाए तो we have to open an online dairy store from where the user can purchase the milk as well as the he as well as an other milk related product तो इसकी भी जरूरत है we can open the online dairy store and a huge profit इससे हम एक huge profit कमा सकते हैं इसके बाद है the online car rent store हम rent a car कभी एक online shop बना सकते हैं और लोगों को इसकी भी जरूरत है जिन लोगों के पास सवारी नहीं है एक जगा से दूसरी जगा मूब करने के लिए जैसे आजकल हमारे पास वो क्रीमों का एक concept आया हूँ है या उबर का जैसे है लाहर के अंदर या बिग सिटीव के अंदर चल रहा है तो हम भी ऐसे एक घर कर वबर किया पहल खंच आए एजर को श безопас value कर सकते हैं hayır कि कर सकते हैं और करीमों ने बहुत सब्सक्राइब कर सकते हैं यह वैजितर लोगों को के उन्होंने एक जगह से दूसरी जगह ट्राइब करना होता है और वो इजीली जह है वो अपनी सवारी को लुकेट कर सकते हैं इस दो पिलेस आइनी वेर इन्य टाइम था फॉर्थ पर जो मैंने लिखा है वह उनल्लाइन शॉप एंदर आपके फ़ारे जो डिफेंट आइटम है डिली यूजज के वह आसकते हैं इज़ी पर लाफ्ट में जहा है ओनलाइन फैनेड्री स्टोर लिखा है जी फैनेड़ी स्टोर की भी जरूरत है क्योंके लोगों तो कंस्यूमर बाय देफ्टिफिकेशन देनी है जफ्टिफिकेशन चाहिए आपकी डेट्स वर्ड की 200 वर्ड की होनी चाहिए दौफ्टों साथ के साथ मैंने एक यहां पे जफ्टिफिकेशन देकर भी आपको दिखा देया है इसको क्यों सुलेकिशन साथ न आपकड़िक अफ्टिफिकेशन वर्ड क्रिकशन मैंने एक बायख क्रिक आपको दिखाइब फूटिफिकेशन साथी उर्ड कपड़य मेल सकते हैं तो आप यह चीजें खरीद सकते हैं इसकी रीजन ऐसे लखने है, रीजन फार स्लेक्टिंग दा बिजनिस हमने इसको क्यों स्लेक्ट किया है, यह जस्टिफिकेशन साथी स्लेक्टिंग अफ टेक्ट बिजनिस वह यह है, तो दोस्तों यह हमारा जीटिबी है, मौसिन भाई की वेबसाइट वीजनिस देखते रही है, उस पर में टर्म के हवाले से काफी सारे मेटिरियल, मतलब पास्ट टर्म प्रिपल्स या असाइन्मेंट स्लेशन या और भी काफी सारे मेटिरियल अवेलेबल है, और इसी तरह मौसिन भाई का यूट्यूब चैनल झाल